सो गाइस, कंप्यूटर हार्डवेयर के इस सीरीज़ में हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं पेरिफेरल डिवाइसेस के बारे में। पेरिफेरल डिवाइसेस वो डिवाइसेस होती हैं जो कंप्यूटर या लैपटॉप या किसी भी डिवाइस में हम लोग बाहर से एडिशनल पर्पस के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो अब आइए यहाँ पर डिस्कस करते हैं पेरिफेरल डिवाइसेस के बारे में। हालांकि कंप्यूटर हार्डवेयर सिक्योरिटी का ये पूरा का पूरा सीरीज हमारा चल रहा है, कंप्यूटर हार्डवेयर आप सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से सीख रहे हो। तो पेरिफेरल डिवाइसेस हैं क्या और कैसे काम करते हैं? तो सबसे पहले पेरिफेरल डिवाइसेस के बारे में अगर देखें तो ऑल external devices या जो भी हमारी डिवाइसेस कंप्यूटर सिस्टम में इस्तेमाल करी जाती हैं, है ना, वो हमारे सभी पेरिफेरल डिवाइसेस हो जाते हैं। टाइप्स ऑफ पेरिफेरल डिवाइसेस के बारे में अगर हम लोग बात करें, there are multiple peripheral devices, like कुछ इनपुट डिवाइसेस होती हैं और कुछ आउटपुट डिवाइसेस होती हैं। अगर हम लोग इनपुट डिवाइसेस के बारे में बात करें तो इनपुट डिवाइसेस वो डिवाइसेस होती हैं जिनके थ्रू कंप्यूटर सिस्टम के अंदर इंस्ट्रक्शंस भेजे जाते हैं, ठीक है। एंड आउटपुट डिवाइसेस वो डिवाइसेस होती हैं जिनके थ्रू कंप्यूटर सिस्टम से इंस्ट्रक्शंस के जो भी आउटपुट होते हैं वो बाहर आते हैं। तो इनको थोड़ा सा एनालाइज करते हैं, जैसे कि इनपुट डिवाइसेस में हमारे पास कीबोर्ड आ जाता है, और कीबोर्ड को सभी को पता है कि कीबोर्ड एक ऐसा डिवाइस है जिसके थ्रू इनपुट दिया जाता है। आज मार्केट में अगर देखेंगे तो नॉर्मल कीबोर्ड के साथ साथ मैकेनिकल कीबोर्ड आते हैं जिसमें टिक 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 आवाज़ आपको देखने को मिलता है। आरजीबी कीबोर्ड वगैरह भी आपको मिल जाते हैं जिसमें आरजीबी लाइटिंग, कलरफुल लाइटिंग और ये सारी चीज़ें मिलती हैं। साथ में माइक आपको मिलता है जिसके थ्रू ऑडियो वगैरह और ये सारी चीज़ें मेंटेन करते हो। माइक एंड माइस दो चीज़ें होती हैं, एक एम आई सी होता है और एक एम आई सी ई है। ये एम ओ यू एस ई का एक पार्ट है या M O U S E mouse के बारे में ये बोल रहा है। तो माउस वो डिवाइस है जो कि कर्सर कंट्रोल यानी कि जो भी माउस पॉइंटर उसको कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है कि आप कौन से पॉइंट पर क्लिक करना चाहते हो, क्या है। ट्रैक पैड होता है, टच स्क्रीन होता है। ट्रैक पैड लैपटॉप वगैरह में आपने देखा होगा जिसको ट्रैक या जिसका इस्तेमाल करते हुए आप ट्रैक करते हो आ, माउस पॉइंटर को और यूज़ करते हो। स्कैनर भी एक इनपुट डिवाइस है जिसके थ्रू स्कैन करके डॉक्यूमेंट आप अपने कंप्यूटर सिस्टम के अंदर स्टोर करते हो। तो ये कुछ इनपुट डिवाइसेस हैं जो कि हमारे पर्टिकुलर पेरल पेरिफेरल डिवाइसेस का पार्ट है। आउटपुट डिवाइसेस में हमारे पास सबसे पहले मॉनिटर आता है जिस पे आप डिस्प्ले आउटपुट लेते हो। प्रिंटर है जिसमें आप प्रिंटिंग वगैरह करते हैं, जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह प्रिंट करना है, photo, document and any other things. Projector वगैरह होता है जिसके थ्रू आप स्क्रीन प्रोजेक्ट करते हो, है ना, जो भी आपके ऑफिसेस में मीटिंग्स और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं कॉलेज वगैरह में, स्कूल वगैरह में, तो प्रोजेक्टर के थ्रू ये सारी चीज़ें आप करते हैं।
तो प्रोजेक्टर का एक तरीके का बड़ी स्क्रीन पर आउटपुट लेने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कॉन्फ्रेंस रूम, मीटिंग वगैरह में काफ़ी ज़्यादा इसका इस्तेमाल होता है। इवन देन अगर हम लोग देखें स्पीकर एंड हेडफोन के बारे में, तो स्पीकर एंड हेडफोन का ऑडियो क्वालिटी मीन्स ऑडियो को आउट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब storage डिवाइसेस भी हमारे सिस्टम पर होते हैं। storage डिवाइसेस में हम लोग मेमोरी कार्ड इस्तेमाल करते हैं, फ्लैश ड्राइव इस्तेमाल करते हैं और एक्सटर्नल ड्राइव इस्तेमाल करते हैं, एक्सटर्नल डिस्क वगैरह इस्तेमाल करते हैं, जिसमें आप S S D, H D D, pen drive, memory card, ये सभी हमारे storage डिवाइसेस के पार्ट हैं। तो वो सभी डिवाइसेस जो कि हमारे कंप्यूटर सिस्टम पर यूज़ किए जाते हैं, वो सभी हम as a external, internal और पेरिफेरल डिवाइसेस से समझते हैं। अब पेरिफेरल डिवाइसेस का अगर हम लोग कुछ स्पेसिफिकेशन देखें तो कनेक्शन इंटरफेसेस वगैरह देखें तो यूएसबी इंटरफेस हमें देखने को मिल जाता है, जिसमें आप अपना जो भी कंप्यूटर सिस्टम है या जो भी डिवाइस है उसके अंदर पेरिफेरल डिवाइसेस को कनेक्ट करते हो। तो मैं सबसे पहले यहाँ पर आई ओ पोर्ट्स के बारे में आपको एक इमेज दिखाता हूँ। You can see these are the I O ports. तो अगर मैं यहाँ पर कोई भी ऐसे आई ओ पोर्ट दिखाऊँ, जैसे ये है, तो ये हमारे माइक के लिए हो जाता है, ये हमारा वी जी ए पोर्ट हो जाता है, ये हमारा सीरियल पोर्ट हो जाता है, ये एच डी एम आई है, ये लैन पोर्ट है, ऐसे करके मल्टीपल आपको पोर्ट देखने को मिल जाते हैं। इवन देन ये हमारे पास एक, आ, इस इमेज से आप समझ सकते हो कि हमारे पास पी एस टू पोर्ट है, हमारे पास पैरेलल पोर्ट है, हमारे पास सीरियल पोर्ट है, हमारे पास वी जी ए पोर्ट है, हमारे पास एच डी एम आई पोर्ट है, हमारे पास डी वी आई पोर्ट है, लैन पोर्ट है, यू एस बी पोर्ट है, माइक के लिए है, ये सब यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। ठीक है, इन सभी पोर्ट पर ही हम लोग डिवाइसेस और सारी चीज़ों को कनेक्ट करते हैं। हम लोग यहाँ पर हाई क्वालिटी का रेजोल्यूशन लेने के लिए मॉनिटर या प्रोजेक्टर को कनेक्ट करने के लिए डी वी आई पोर्ट वगैरह इस्तेमाल करते हैं, है ना, पैरेलल पोर्ट वगैरह इस्तेमाल करते हैं। प्रिंटर वगैरह हमारा यू एस बी पोर्ट से भी कनेक्ट हो जाता है और ये सीरियल पोर्ट से भी कनेक्ट हो जाता है। तो इस तरीके के हमारे पास पोर्ट्स अवेलेबल होते हैं। अगर हम लोग कुछ इनपुट डिवाइसेस के कनेक्टर के बारे में बात करें तो स्विच स्विचेज एंड सेंसर्स हमारे पास होते हैं एंड ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्नाइजेशन होता है, जेस्चर रिकग्नाइजेशन होता है, टच पैड वगैरह जो कीबोर्ड माउस वगैरह का होता है वो आपके लैपटॉप के टच पैड वगैरह देख लो तो वो एक जेस्चर पर काम करता है। मीन्स जैसे आप उस पर फिंगर वगैरह इधर उधर मूव करते हो, two finger, three finger, one finger, है ना, डबल टैप, उसके अकॉर्डिंग वो एज पर जेस्चर वो पूरा का पूरा आउटपुट देता है। तो ये सभी डिवाइसेस हमारे एज अ पेरिफेरल डिवाइसेस में आ जाते हैं।
कॉमन पेरिफेरल डिवाइसेस के अंदर कुछ कमियां और इसकी वल्नरेबिलिटी के बारे में बात करें तो कभी-कभी कंपैटिबिलिटी इशू आता है। जैसे अगर मैं इन्हीं डिवाइसेस के बारे में बात करूं तो जैसे यहाँ पर एक यूएसबी पोर्ट है तो यूएसबी के मल्टीपल पोर्ट आपको देखने को मिलेंगे, डी टाइप, ए टाइप, ठीक है, सी टाइप। तो इनका मान लिया कि आपको एक प्रिंटर कनेक्ट करना और प्रिंटर यूएसबी मान लिया कि डी टाइप पर या यूएसबी ए पर कनेक्ट करना है, ऐसे कुछ है। तो जैसे सिंपल आप यहाँ पर देखो, मैं टाइप्स ऑफ यूएसबी पोर्ट्स, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे यूएसबी पोर्ट के टाइप। अब देखो यहाँ पर कितने टाइप हैं, टाइप ए और मॉडम ईथरनेट के लिए, एंड माइक्रो बी है चार्जिंग के लिए, सी टाइप, डी सी इन है, और मल्टीपल यहाँ पर आपको पोर्ट देखने को मिल जाएंगे। टाइप सी है ऑडियो के लिए, मीन्स यूएसबी के ये सभी पोर्ट आपको देखने को मिल जाते हैं। तो कंपैटिबिलिटी का मतलब ये होता है कि अगर हमारा प्रिंटर मान लिया कि एक पर्टिकुलर ए टाइप के लिए है या टाइप बी के कनेक्टर पर है, अक्सर आपने देखा होगा बी टाइप के प्रिंटर्स में पोर्ट आपको देखने को मिलता है। तो अगर ये पोर्ट है और ये प्रिंटर साइड होता है और हमारे जो पर्टिकुलर कंप्यूटर सिस्टम से जो केबल आता है वो ए टाइप होता है, तो इनके बीच का ये कंपैटिबिलिटी होना चाहिए, ये सारी चीज़ें ध्यान दें। तो मतलब कि जो पोर्ट या डिवाइसेस हमें अपने कंप्यूटर सिस्टम पर, अपने लैपटॉप पर कनेक्ट करना है, वो पोर्ट हमारे सिस्टम पर होना चाहिए। नहीं रहता है तो हमारे पास C to A, A to B, हर तरीके का कनेक्टर या अडॉप्टर आता है जिसका इस्तेमाल करके बनाया जा सकता है। तो इमेज से थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि हमारे जो कंपैटिबिलिटी इशू होते हैं ना, ये सबसे बड़ा एक इशू होता है और इस पर्टिकुलर कंपैटिबिलिटी इशू को फिक्स करने के लिए हमें प्रॉपर आइडिया या नॉलेज होना चाहिए। फिजिकल डैमेज भी होता है कभी-कभी, डिस्क वगैरह या जो भी डिवाइसेस वगैरह हैं, फिजिकल डैमेज की वजह से या गिर जाने की वजह से, कोई भी उस पर लाइक हैवी चोट लगने की वजह से, ऐसे कुछ से तो डिवाइसेस डैमेज हो जाती हैं। कभी हाथ से आप माउस वगैरह गिरा दिए, कभी माइक वगैरह गिर गया, कभी कुछ भी ऐसे, या कभी हार्ड डिस्क वगैरह गिर गया, तो फिजिकल डैमेज का चांस रहता है। तो सिस्टम को केयरफुली जो भी डिवाइसेस होती हैं उनको रखना चाहिए। स्क्रीन वगैरह पर कभी ठोकर लग गई, कुछ भी ऐसे हुआ तो अक्सर डैमेज होने का चांस रहता है। तो फिजिकल डैमेज का भी एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी और वल्नरेबिलिटी इशू रहता है। सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी का मतलब यह है कि जो भी हमारे डिवाइसेस हैं उसके फर्मवेयर वगैरह को अपडेट करने में हमेशा ध्यान देना चाहिए। जैसे कि अभी कोई भी फर्मवेयर अपडेट आया आपके सिस्टम के लिए, आपके प्रिंटर के लिए, आपके लैपटॉप के लिए, आपके डेस्कटॉप के लिए, तो फर्मवेयर को इंस्टॉल करने से पहले एक ऑफिशियल वेबसाइट पर उस अपडेट के बारे में पढ़ लें कि वो पर्टिकुलर किस किस डिवाइस के लिए फर्मवेयर है और कितने वर्जन तक अपग्रेड करना है, क्या है, मतलब एक पूरा ओवरऑल आइडिया आपको लग जाता है। फर्मवेयर के बारे में मैं कभी आगे और डीप में डिस्कशन कर दूंगा और लाइव फर्मवेयर अपग्रेड कैसे करते हैं ये भी दिखा दूंगा।
तो ये सारी चीज़ें होती हैं और इसको कम करने के लिए जो ये वल्नरेबिलिटी और सारी चीज़ें हैं, प्रॉपर ड्राइवर अपडेट से या रेगुलर आप अपने कंप्यूटर सिस्टम पर या जो भी डिवाइसेस उनका ड्राइवर अपडेट करते हो तो प्रॉपर फंक्शन करती हैं। उनमें डिवाइस वगैरह में किसी भी तरीके का बग, किसी भी तरीके का सिक्योरिटी ब्रीच होने का कोई चांस नहीं रहता। तो अक्सर डिवाइसेस काफ़ी हेल्दी होती हैं अगर हम प्रॉपर अपडेट ड्राइवर वगैरह का करते रहते हैं तो। फिजिकल प्रोटेक्शन के लिए प्रॉपर हैंडलिंग वगैरह करना चाहिए, किसी भी तरीके से उसको मतलब कि आ, ऐसे इधर उधर नहीं रखना चाहिए, केयरफुली रखना, केयरफुली उसको यूज़ करना, केयरफुली केयरफुली उसको एक जगह से दूसरी जगह प्लेस करना, ये सब होना चाहिए। नेटवर्क सिक्योरिटी के लिए हमेशा आप अपने डिवाइस वगैरह पर इंक्रिप्शन सिक्योरिटी वगैरह लगा कर रखो, वाईफाई वगैरह पर आप पासवर्ड लगा कर रखो ताकि वो सेफ़ एंड सिक्योर रहे, है ना। रेगुलर क्लीनिंग वगैरह करना चाहिए आपकी डिवाइसेस का, जो भी हार्डवेयर लेवल की हैं वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, कीबोर्ड, माउस, सारी चीज़ों का रेगुलर क्लीन करने से डिवाइसेस की लाइफ हमेशा लंबी होती है। फर्मवेयर वगैरह का टाइम टू टाइम अपडेट करना चाहिए ताकि अगर हमारे प्रीवियस फर्मवेयर में कोई अपडेट की कमी है, कोई भी पर्टिकुलर बग वगैरह है, किसी भी तरीके की कमी है, तो डेवलपर एक नए फर्मवेयर के थ्रू उसको अपडेट या फिक्स कर देते हैं एक पर्टिकुलर टाइम पर रिसर्च के बाद। तो उस फर्मवेयर को प्रॉपर अपडेट वगैरह करके रखना चाहिए। एक प्रॉपर पावर सप्लाई आपको देना चाहिए, हमेशा रेगुलेटेड पावर सप्लाई देने की कोशिश करें डिवाइसेस को, क्योंकि डिवाइसेस काफ़ी नैनो टेक्नोलॉजी पर होते हैं, काफ़ी सेंसिटिव होती हैं। तो अगर प्रॉपर पावर सप्लाई का रेगुलेशन नहीं होगा, इंटर इनपुट नहीं होगा, तो डिवाइसेस क्रैश कर सकती हैं, जल सकती हैं, है ना, शॉर्ट सर्किट हो सकता है। तो ये सभी पॉइंट्स हैं और एग्जाम्पल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमें हमेशा अपने पेरिफेरल डिवाइसेस को, वाईफाई को, इन सभी डिवाइसेस को safe and secure and proper use करना चाहिए। और जो हमारे पास storage वगैरह है उसका प्रॉपर बैकअप रखना चाहिए कि अगर एक डिस्क के अंदर, यानी कि हमारे कंप्यूटर सिस्टम में जो हार्ड डिस्क लगी हुई है उसमें जो हमारा डेटा है वो पर्सनल उसी समय यूज कर सकता हूँ मैं। अगर वो डिस्क क्रैश हो गई तो हमारे पास एक एक्सटर्नल हार्ड डिस्क वगैरह में बैकअप होना चाहिए। तो पेरिफेरल डिवाइसेस का मतलब यही सारी चीज़ें होती हैं, प्रिंटर, कीबोर्ड, माउस, माइक, है ना, यूएसबी के जितने डिवाइसेस होते हैं, हार्ड डिस्क वगैरह जो होते हैं, सभी पेरिफेरल डिवाइसेस के एक पार्ट होते हैं। तो मदरबोर्ड से कनेक्ट होकर इन सभी डिवाइसेस को हम लोग इस्तेमाल करते हैं। सो गाइस, वीडियो में बहुत कुछ इम्पोर्टेंट तो नहीं था, बट एक बेसिक नॉलेज के लिए अच्छी जानकारी इसके अंदर है। और आगे की वीडियो हमारी काफ़ी यूज़फुल और काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी हेल्दी सेशन के साथ होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन प्रेस करेंगे। Thank you so much, have a good day.